हेलो फ्रेंड, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल में। दोस्तों, इस समय देश दुनिया के हालात क्या हैं, हम सभी इनसे परिचित हैं। कभी कोरोना को लेकर, कभी भूकंप को लेकर, तो कभी वर्ल्ड वार थ्री को लेकर। इन तमाम परेशानियों के कारण बहुत ज़्यादा संख्या में सभी लोग और सभी तरह के इंडस्ट्री सेक्टर भी प्रभावित हुए हैं। हम देख रहे हैं पिछले कई दिनों से film industry भी प्रभावित हुई है किन्हीं कारणों से। कुछ अभिनेता अपने अभिनय के द्वारा अपनी एक अलग छाप देश दुनिया में छोड़कर गए हैं। उनमें कुछ नाम है इरफान खान और ऋषि कपूर, जिन्होंने अपनी मेहनत से एक हाइट गेन की है, जिनके जाने का दुख film industry के लोगों को ही नहीं बल्कि एक आम इंसान को भी हुआ है। हाल में सुशांत सिंह की मृत्यु से भी हर एक इंसान आहत है, दुखी है। ऐसे में मेरे कुछ व्यूअर्स ने मुझसे सवाल किया है कि सुशांत सिंह की मृत्यु का film industry पर आने वाले समय में क्या प्रभाव पड़ने वाला है, क्या इंडस्ट्री के लोगों की थिंकिंग चेंज होगी? तो सबसे पहले मैं उनका धन्यवाद करती हूँ जो उन्होंने मुझे इस इंटरेस्टिंग टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए कहा। उसके लिए सबसे पहले मैं सुशांत सिंह की कुंडली के साथ साथ भारत की कुंडली से भी film industry पर ज्योतिषीय विश्लेषण रखूंगी। जो भी मित्र ज्योतिष जानते हैं वो अच्छे से इसको समझ पाएंगे कि किस तरह से ज्योतिष के द्वारा हम film industry के भविष्य को समझ सकते हैं। सुशांत सिंह की मेष लग्न की कुंडली बताई जाती है, कहीं वृश्चिक लग्न की कुंडली बताई जाती है। बिना कंफर्मेशन के ज्योतिषीय विवेचना निराधार होगी, मैं ऐसा समझती हूँ। लेकिन मैं कालपुरुष कुंडली के आधार पर सुशांत सिंह की कुंडली को समझाने का प्रयास करूंगी। मेष लग्न की कुंडली है, लग्न में राहु है, द्वितीय भाव में उच्च का चंद्रमा है, सप्तम भाव में मंगल है केतु के साथ तुला राशि में, अष्टम भाव में शनि है वृश्चिक राशि में, दशम भाव में मकर राशि में चार ग्रह हैं, गुरु, बुध, सूर्य और शुक्र। अगर हम ये कुंडली देखें तो लग्न में राहु है मंगल की मेष राशि में, जो सुशांत सिंह के अट्रैक्टिव अपीयरेंस को शो कर रहे हैं। मंगल लग्न के साथ साथ अष्टम भाव का स्वामी भी है, जो केतु के साथ सप्तम भाव में बैठा है। केतु कार्मिक है। ऐसे में अष्टमेश मंगल के साथ युति होने से अचानक होने वाले किसी भी अरिष्ट को शो कर सकता है।
इस कुंडली में अल्पायु के भी कुछ योग हैं और गोचर भी उस तरह के घटना चक्र को शो कर रहा है। अष्टम भाव में आयु कारक शनि भी है जो मन के कारक उच्च के चंद्रमा को देख रहा है। लग्नेश मंगल भी चंद्रमा को देख रहा है और नाइन्थ और ट्वेल्थ लॉर्ड गुरु भी उसको देख रहा है, लेकिन गुरु की जो दृष्टि है वो नीच की दृष्टि है। ये स्थिति सुशांत सिंह के मानसिक अवसाद को, निराशा को शो कर रहा है। लग्न में बैठा राहु और सप्तम भाव में मंगल का पीड़ित होना, इसके साथ ही दशम भाव में पृष्ठोदय राशि मकर में चार ग्रह होने से सुशांत सिंह या कोई भी ऐसा व्यक्ति अपनी बातें छिपा जाता है, कुछ शेयर नहीं करता। ऐसे व्यक्ति अपने आप को आइसोलेट खुद कर लेते हैं और दुनिया से दूर हो जाते हैं। जिस समय सुशांत सिंह की मृत्यु हुई थी उसमें दशा चल रही थी गुरु में गुरु में राहु। चरदशा भी कन्या में वृश्चिक की थी, जो सिक्स और एट्थ भाव में अचानक होने वाली किसी भी घटना को शो कर सकती है। वृश्चिक राशि बहुत ही रहस्यमय राशि है, इसे समझना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और अष्टम भाव में यानी रंध्र भाव में शनि का होना आयुष को खतरा भी दिखा रहा है। उस समय नारायण दशा भी वृषभ में मेष राशि की थी, जो कहीं ना कहीं चंद्रमा और राहु के नकारात्मक प्रभाव को दिखा रही है। अब सवाल उठता है कि सुशांत सिंह की मृत्यु का क्या film industry पर कोई प्रभाव पड़ेगा? वहाँ के लोगों की मानसिकता चेंज होगी? क्या है फ्यूचर film industry का? इस पर चर्चा करते हैं। उसके लिए हम भारत की कुंडली से समझने का प्रयास करेंगे कि मुंडेन astrology में भारत में film industry का क्या भविष्य है। भारत का लग्न वृषभ है और लग्न में ही राहु है। इस समय चंद्रमा की महादशा चल रही है और चंद्रमा स्वराशि होकर थर्ड भाव में बैठा है। थर्ड भाव हम जानते हैं हमारी इंटेलिजेंस का है, हमारी स्किल का है। ऐसे में लग्नेश होकर शुक्र का थर्ड भाव में साथ बैठना film industry के ग्लैमर को शो कर रहा है। गोचर में गुरु और शनि दोनों इससे ठीक 180 डिग्री के एंगल पर हैं। मैंने पहले भी अपनी कई वीडियोस में कहा है कि मुंडेन astrology में ये दोनों ग्रह बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं। उसका मुख्य कारण है शनि का कर्म कारक होना और गुरु का जजमेंट का कारक होना। जब ये दोनों युति में हैं तो film industry के होने वाले अनवांटेड इश्यूज़ को सॉल्व करेंगे। हर इंसान को उनके द्वारा किए गए गलत कर्मों की सज़ा भी देंगे, क्योंकि उनका काम है किसी भी चीज़ का जजमेंट करना। उनकी हर स्थिति को देखते हुए ये दोनों ग्रह सुनिश्चित न्याय भी करेंगे।
इनमें गुरु की सप्तम दृष्टि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। गुरु की सभी दृष्टियों की वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। ऐसे में शनि का स्वराशि होकर साथ मिलने से film industry में एक स्ट्रिक्ट रूप से न्याय होने वाला है। लोगों की मानसिकता चेंज होगी। कहीं ना कहीं सुशांत सिंह सब कुछ एक्सपोज करना चाहते थे, कुछ सुधार करना चाहते थे, क्योंकि अगर आप उनका चार्ट देखें तो टेंथ हाउस में गुरु के ऊपर अभी गोचर के गुरु और शनि हैं और साथ में शुक्र भी है। नेटल गुरु पर गोचर का गुरु और नेटल चंद्रमा पर प्रभाव बहुत कुछ बयान कर रहा है। ये तो कुछ ज्योतिष की गणना है जो हम समझ पा रहे हैं, लेकिन वास्तविकता क्या है वो केवल ईश्वर ही जानता है। क्या होने वाला है film industry का भविष्य आगे आने वाले समय में? तो 2020 और 2021 में film industry का दौर कुछ धीमा रहने वाला है, क्योंकि चंद्रमा की महादशा 2025 तक रहने वाली है और गुरु शनि ठीक उसके सामने है। इस बीच शनि भी मकर राशि में है, तो इस समय पर बड़े बजट की फिल्म नहीं बन पाएंगी और अगर बनती भी है तो सफल नहीं हो पाएंगी। 2025 तक का समय डाउनफॉल का समय film industry का रह सकता है। उसके बाद मंगल की दशा होगी 2032 तक, उसके बाद फिर आएगी राहु की महादशा। वो जो समय होगा वो film industry के लिए कुछ अच्छा होने की संभावना दिखाता है। तो ये आने वाले दो साल थोड़ा film industry में काम करने वाले लोगों को थोड़ा सा संभलना होगा, क्योंकि इस समय बदलाव की स्थिति भी आने वाली है। ये सूर्य ग्रहण का प्रभाव मेष राशि, मिथुन राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि और कुंभ राशि वाले कलाकारों, अभिनेताओं के लिए ठीक नहीं है। उन्हें थोड़ा संभल कर चलना होगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करें और आपको अपने सभी सवालों के जवाब इस वीडियो के माध्यम से मिल गए होंगे। मेरे चैनल को SCRIBE करें ताकि आने वाली सभी वीडियो से संबंधित जानकारी आपको समय पर मिल सके। मिलते हैं फिर किसी नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। धन्यवाद।